हेलो एवरीवन, Bhawna'S Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी हमारी pattagobhikparathekesebnay, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें पत्ता गोभी को कद्दूकस कर लेना है या फिर चॉपर की हेल्प से चॉप कर लेना है। फिर इसमें मैंने मिला दिया हल्दी नमक, जिससे कि जो इसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो एकदम से निकल जाएगा। और इसे रख देते हैं हम, इधर डो लगा लेते हैं। डो मैंने बहुत सॉफ्ट लगाया है और सर्दियों में हमेशा जब आट-, आटा गूँथी है ना तो हल्के गुनगुने पानी से ही गूँथिए। और अब इधर क्या कर रही हूँ मैं, जो हमने पत्ता गोभी में नमक हल्दी लगा के रखा था ना, तो इसमें जितना भी एक्स्ट्रा वाटर होगा वो निकल गया होगा। तो इस तरीके से हाथों की हेल्प से आप इसे निचोड़ लीजिए। इसके बाद कढ़ाई में ऑयल डाला, जीरा डाला, थोड़ी सी हींग डाली और हरी मिर्च डाल दी। आप चाहे तो कलौंजी भी थोड़ी सी डाल सकते हैं या फिर प्याज भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें लहसुन अदरक डाल दिया है कद्दूकस करके। दोनों को अच्छे से भून लेना है। इसके बाद जो हमने फिलिंग को अच्छे से रखा था निचोड़ के, उसको डाल देना है और मिक्स करते हुए हमें इसे करीब पाँच से दस मिनट तक इसी तरीके से भून लेना है। नमक कम हो तो आप डाल लीजिए, ठीक हो तो रहने दीजिए। फिर फिलिंग को हम ठंडा कर लेते हैं और अब आटे की एक छोटी सी हम लोई लेंगे। इस लोई को हम गोल बड़ी पूड़ी जितना बेलेंगे, मतलब बड़ी रोटी जितनी होती है ना उस तरीके से बड़ी रोटी जितना बेल लेंगे। और थोड़ा सा पतला ही रखिएगा, जो हम रोटी बेले ना वो पतली रखिएगा, तभी खाने में अच्छे लगेंगे, स्वा-, सॉफ्ट रहेंगे। और इस तरीके से मैंने इसे चौकोर शेप दे दी है। आपको जो शेप पसंद हो वो दे दीजिए, पर जो ये चौकोर शेप होती है ना फिलिंग वाले पराठों में, इसमें पराठे क्या होते हैं फटते नहीं हैं, तो बहुत अच्छे बनते हैं। और कोशिश करिएगा कि पतले पतले ही बनाएं, क्योंकि खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं पतले पराठे, क्योंकि सॉफ्ट रहते हैं। अब मैं इसे सेक लेती हूँ। उलटते पुलटते हम इसे घी, ऑयल, बटर जिस भी चीज़ से आपको सेकना हो इसे सेक लीजिए। बहुत ज़्यादा देख सकते हैं आप, मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल का भी यूज़ नहीं किया है, फिर भी देखना ये बहुत अच्छे और बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और देखिए फटे नहीं है तो पराठा फूल भी गया अच्छे से। और अगर फट जाता है तो पराठा कभी नहीं फूलता है, तो जो इसकी लेयर होती है ना वो अलग होती ही नहीं है, फिर वो एक ही में चिपक जाता है, तो खाने में भी नहीं अच्छे लगते हैं। अब देखिए इसका कलर सुनहरा हो गया है, तो अब इसे हटा लेते हैं। इसी तरीके से मैंने सभी पराठों को बनाया और आप देख सकते हैं सारे ही पराठे कितने अच्छे बने हैं। आप इसे दही के साथ, चटनी के साथ, चाय के साथ, जिस भी चीज़ के साथ आपको पराठे पसंद है सर्व किए करिए और गर्मा गर्म इन पराठों का आनंद लीजिए। और देखिए मैं अब आपको एक पराठा खोल के भी दिखाती हूँ कि किस तरीके से अंदर फीलिंग पूरे में है। देखिए इस तरीके से कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, और बनाना भी बहुत आसान है, आप झटपट इसे बना सकते हैं। डुग्गू बहुत देर से इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि डुग्गू को ना दो तीनों टाइम में से एक टाइम पराठे ज़रूर चाहिए होते हैं, उसे पराठे बहुत पसंद है।
तो अगर आप सभी को रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस रेसिपी को आगे ज़रूर शेयर करिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और जय माता दी।